Morning all students, so electric field part 5 दे विच आप साथ वेलकम है इस lecture दे विच पुट आसी discuss करन जा रहे हैं एक बहुत ही important topic electric line of force ते वो electric line of force हैं जिनिया main properties ने अपा कलियां कलियां discuss करांगे सो हर एक property नो में detail दे विच करो वाण भड़ा सारे बच्चेते आना सुने हो कली कली property ते वोड़ा electric line of force से जिड़ी सब तो पहली property है ओ यह है कि ने जिड़ी electric line of force ने न ए imaginary lines ने और दो आड़े माइन दे विच एक question आ होगा सर imaginary मतलब सोचिया हो जाने कि यह reality दे विच एक्जिस्ट नहीं कर दी है ता मैंना तुने की example दे के समझोड़ा एमें इदी कहाणी समझ नहीं होनी ते example बिटा की है एक मेंटली suppose करके चलो के तुसी एक aeroplane दे pilot हो और मन के चलो के तुसी एक flight लेके जानी है ते जिड़ी तोड़ी flight है वो न्यू डेली तो चलके suppose करो जी इत्रो एयरपोर्ट जानी है ता न्यू डेली तो इत्रो जानली तो अनू कोई सडक ता देको हवाच बणी नी हुई ता ज़दों तुसी एरोप्लेन दे ड्राइवर बणगे पाइलेट बणगे तुसी एरोप्लेन नू न्यू डेली तो चाके इत्रो एयरपोर्ट ताक लेके जाने ता तो आडे माइंड दे विच कोई ना कोई imagination ता होनी चाही दिया ना कि मैं इन इन रस्तियां थे जाने ताना तो अनुक मैप दित्ता जाऊगा उन ज़दा विटा मैप दित्ता होंदे ना उरते कली कली चीज पहलें कलीर होंदी है कि साड़ा जड़ा एरोप्लेन है ना इनना इनना रस्तियां दे विच्चों दी होके न्यू डेली तो चलके कित्तो जाऊगा इत्रो एयरपोर्ट होने दसो एरोप्लेन दे पाइलेट नू जड़ा नक्षा दित्ता जानता है कि अस्मान दे अंदर रियल्टी दे विच कोई रोड बने होए ने नहीं ज़स्ट इक इमेजिनेशन है ना तो एरोप्लेन दे जिनने भी रस्ते होने ने उत्थे कोई सड़का थोड़ा बनिया हो जाने ज़स्ट इक इमेजिनेशन जी है कि जी एमे एमे कर किदर इदर दी अरोप्लेन जाऊगा ता जेडि यो इमेजिनरी पार्ट है ना पस इलेक्ट्रिक लाइना भी उदे वरगिया ही ने जदों अरोप्लेन बूव करते है उदे पाथ इमेजिनरी होने ने जदों टेस्ट चार्ज मूव करते है ता उदे पाथ भी इमेजिनरी ही होने ने ते उनना पाथ नो उनना रस्त्यानों ही बोल देने इलेक्ट्रिक लाइन ओफ फोर्स एक एक्जांपल में हूट देके समझाड़ा तुसी एक चीज़ देखी होनी के न जदों क्रिकट थे के ते मैच चल देने ता क्रिकट थे मैच विच की होनदा है एक बॉलर ने बॉल पाई ते बैट्समेन ने शौट मारे है कैच आउट हो गया बट नादिनर ने कर रोडा पे गया के जी बॉल जमीन ते लखी है मतलब क्लियर नहीं होया भी उपरसन आउट हैगा या नहीं हैगा ता तुसी नोट कीता है कि ना कैमरे दे उपरो से एक एक एक्शन रीपले ले आ जाता है ते रीपले दे विच ना ओ प्रॉपर टीवी दी सक्रीन ते के बना के दिखाँ देने कि बॉल इत्थो इत्थो चल लगी इत्थे गई एमें बॉल दा शॉर्ट लगया एमें फिल्टर दे हद तक पहुंची ता जेड़ा बॉल दा रस्ता दिखा रहे हुंदे ने कि ओ रस्ता ग्राउंड दे विच किते बढ़या हुंदा है ता नांसर इस नो वो जिसके इमेजिनेशन हं दी है अथे वित्थो ऑनी बॉल गई एमें बैठती लगी इते चलेगी और इधा मतलब बॉल दे जड़े रस्ते ने वो पिता इमेजिनरी ने न बस गुच एमें इधा ही कनसेप्ट एत्थ है होन मन कर चलो तुसिस ये थे बैठे हों तो आड़े हाथ दे विछ पैन्फल परढ़ा होया है तुसी बड़ा पैननोव वगद आके मारों जन्हों तुसी पैननोव सिट़्या पैनना फर्श्योंप्र गिर गया और मलोगे तो आणोँ आके बुछे कि पैन तो अड़े हाथ देविच सी होन पैन फर्श उपर चला गया इद रस्ता की यह किदे रस्ते गया है ता तुसी नोट करें तुसी जेड़ा नू रस्ता दिखाऊंगे न अपनी उंगल देनल बनाके के जी एमे एमे करके इत्थों इत्थों करके पैन नीचे गया है ता पैन दे पाथ इमेजिनरी ने सेम टू सेम क्यू नॉट टेस्ट चार्ज जोड़ों मूव कर दे है तवज़ा जड़ा इमेजिनरी पाथ है ना बस उसे इमेजिनरी पाथ ही नाम है इलेक्ट्रिक लाइन ओफ फोर्स की में मैं एक्जांपल देके समझाओना मान लो बेटा म ए तो चलके बी तक जान दी दिखो कोई ना कोई रस्ता थे आप्ट करूगा ना ता क्यू नॉट जदों ए तो लेके बी तक गया ता जिड़े रस्ते दे विच्चों दी होके गया है उस रस्ते नूँ लेक्ट्रिक लाइन बोल दे ने उन एरोप्लेन दी तरह पैन दी तर IJ किया है akadale could be Iksels कर दिखाल के ने गैंद मेर्कत जाने हमल दे अन्य्चे मीनट कर दिख़िया थे यो सोचेह हुझाल लाएन हाЛा के ए उन्यचाय न लाइन नाल ही ड्रॉ हों दियाने, ता ड्राइंग इस दी वी कि में होनी है, डॉटरल लाइन दे नाल ही होनी है, तो हुने पहला concept complete है, कि एजी electric line of force की हों दियाने, imaginary lines हों दियाने, तै सब तो पहली properties ही दीज हार, imaginary lines, उन दूसरी property देख बटा की है, कि एने जीडिया electric lines ने इनना दी क्वालिटी है, ये हमेशा positive to negative चल दियाने, उन्हें इस चीज नूँ समझेओ, कि इनननों ऐसी केडी मजबूरी है, ये positive तो negative जा दियाने, उन्हें इनना दी मजबूरी समझेओ किया, मालो बटा मेरे कुल एक charge ये थे है positive, मालो मेरे कुल एक charge ये थे है negative, उन दो वो चार्ज बेने positive ते inactive मैं हुनी हुनी का गल कही सी कि जदो Q not move करते है ता उसे पात नो दे रस्ते नो की कहने electric line कहने ना उने दे move करनदा तरीका देखे हूँ आ positive है Q not be positive है उने दुसो positive positive नो की करूगा रिपेल करूगा ना ता जे रिपेल करूगा Q not बारवल जाओगा जिद्धर नो Q not जाओगा उद्धर नो की लाइन होगी electric line ये ता मतलो electric line आ पॉजटिव तो start हों दिया ले अच्छ है सा Q not ने जाना के थे है उन Q not खुद positive है ता negative नो की करूगा attract करूगा सो होनी नो त्या आनाल देखो Q not positive हुन दै positive नो रिपेल कर दै negative नो ट्रेक्ट कर दै ता बटासी जदों फी Q not नो छड़ांगे एक किद्धर तो किद्धर move करूगा positive to negative उन चिद्धर नो Q not move करूगा एक रस्ता बढ़ूगा ओसे पाता ही नाम है electric line तै तो यह तो यह कल ख्लियर है electric line आ पॉजिटिव तो अवे जान गिया negative दे towards वाल जान गिया so that's why we say electric line आ कितों चाल दिया ने जी पॉजिटिव तो स्टार्ट होन दिया ने किते खत्म होन दिया ने जाके negative ते खत्म हो जान दिया ने यह प्रॉपर्टी नबर टू electric line आ हमेशा positive तो negative वल ही जान दिया ने ख्याल रखियो तीसरी गल बिटा कहने जिडिया electric line of force ने न इन अच एक बड़ी इसर्फेस ते विच एंटर होन दिया ने तक हैंदे एंगल हमेशा 90 डिगरी ही बढ़ों दिया ने उनए दा की मतलब है मैं समझाओंगा electric line आ जदों किसे सर्फेस नो लीव कर दिया ने या जाके किसे नमे सर्फेस चे एंटर होन दिया ने तक हैंदे एंगल मिशा 90 डा होन दे कि मैं आओ एक्जांपल लेके समझे आँ मनलो बटा मेरे कुल इते किते एक बॉक्स पे है और बॉक्स दे अपर साइड ते पॉजिटिव चार्ज है मनलो एक बॉक्स मेरे कुल इते पे है इते ये साइड उपर नेक्टिव चार्ज है और इलेक्टरिक लाइना किदर तो किदर जान दिया ने पॉजिटिव टू ने जान गयां के वें, उन जानदा तरीका देख्यो, एलेक्ट्रिक लाइना ने पॉजिटिव तो स्टार्ट होना है, तैथो लाइना उपर नो जान गयां, बट एक चीज याद रख्यो, जदो लाइना सर्फेस नो लीव करन गयां, ते अंगल किने डिगरी होगा? 90 डिगरी, उ एलेक्ट्रिक लाइना इतो चलियां, ए लाइना को मके, कित्थे जान गयां? नेगिटिव कोगा, पर जदो जाके नेगिटिव देवच एंटर होन गयां, तो ओथे भी एंगल किना होगा? 90 डिगरी, उन इनु त्या आनाल देख्यो डाइग्राम नो, जदो लाइना ने सर् सर्फेस देवच एंटर होन यां, एंगल तावी किनने 90, सोहने कल याद रख्यो, एलेक्ट्रिक लाइना जदो किसे सर्फेस नो लीव कर दिया नहीं, या किसे भी नवे सर्फेस देवच एंटर होन दिया रे, तैना दा सर्फेस देवच एंगल हमेशा की होन दे है? 90, होन तो सी गाल सोचोंगे, कि सर, 90 ही क्यों होन दे, ऐसी केड़ी वज़ा है, आज उन वज़ा नो समझ दे, 90 ही क्यों होन दे, और समझे बटा 90 क्यों होन दे, देखो, स्पोस करो, मेरे कोड इत्ते किते एक बॉड़ी पर ही है, कोई आटम मॉलीक्यूल कों के जिनने भी साड़ दे, सर्फेस ने, सारे किस्तों मिलके बढ़ देने, एक्टम से मॉलीक्यू ती मिलके बढ़ देने, मालोब ड़ेस से पॉस्टिव चार्ज है, इत्ता क्लियर है, उनो इलिगाल, इरा सर्फेस असी इत्ते शोग करांगे, इस जगाती, ये हो गया ऐसा सर्फेस, मालो नो ये ताहाा सरफेस हो गया पूरी द हो पूरा किसे ही बोडी दा सरफेस है आघ सरफेस ते उत्रे केटम हो गया त awards स Mormont, प७ूर कुहा हो है जो नोट पर बार क्यों अगली का अगरे बिला समय façon एक सुल ने क्या ने पॉजिटिव नोखी करनीं है, रिपेल ते सेंटर तों फोर्स कि दर लगूगी बार वाल उन देखो जिद्धर नों फोर्स लगूग जारस ता फिर उदरी जाओगा न ते हुन ते आनाल देखो जदों क्यों नॉट मूव कर दे आ एंगल 90 हो गया क्यों 90 हो गया क्योंकि इत्थों तो लेके इत्थे तक आए रेडियस है इत्थों तो लेके इत्थे तके टेंजेंट है ते आपा छोटियां क्लासस दे लोर क्लासस दे पड़या हुए है कि रेडियस और टेंजेंट हमेशा किन्नी एंगल ते हुन देने 90 उपर हो गया तो आप देखो जित्थों चार्ज चलूगा यह वो पॉइट है जित्थे रेडियस ते टेंजेंट मिल देने यह एंगल हमेशा किन्ना हुद है 90 डिग्री ता जदों चार्ज ने चलन है यहां किसे सर्फेस्ट एंटर होने है ता यह एंगल हमेशा किरे हुगा 90 डिग्री उन तेन प्रॉपर्टी हो गया सब तो पहली प्रॉपर्टी ए से नमें सर्फिस्ट एंटर हुं दियाने तैंगल हमिशा की हुंदा है 90 डिग्री ही हुंदा है उन्हों सवगली गल करन तो पहला मैं कुछ ड्राइंग्स करके दिखोना जिदिया काफी इंपॉर्टन है तब डा सब तो पहला सी गल कर देया पहले ड्राइंग दी ये की हुगा तो आपको शांसे सांथे कोई कोल्स आइस ओलेटेड्र पॉजिटिव चार्ज है आइसोलेट्र पॉजिटिव चार्ज मतलब सिर्फ पॉजिटief चार्ज है लाइना ड्रा करके दिखाओ जी उन्हों धेको लाइना के ड्राणीया ने इलेक्ट्रिक लाइना आप देखो पहली गल ता जिन्नियां में लाइना ड्रॉ करूंगा न एक डॉक्टर्ड होण गया उन डॉक्टर्ड क्योंने क्लीर हो गया होणा के सर इलेक्ट्रिक लाइना इमेजनरी ने ता क्योंकि इमेजनरी नी ता डॉक्टर्ड ने दूसरी चीज नोट करो, जेडियां लाइन्स मैं बना रहे हैं, सारियां सर्फेस नू किन्ने एंगल तेने, 90 डिग्री उपर ने, सो पहली गले इमेजिनरी ने, ता डॉटर्ड, दुझी गल सर्फेस नू किन्ने एंगल तेने, 90 डिग्री उपर, तीर्जी गल, एलेक्ट्रिक लाइना जी, पॉजिटिव तो स्टार्ट हूं दिया ने, ता उने एलेक्ट्रिक लाइना किदर न होण गिया, आउट वर्ड्स, एक बारवल होण गिया, लवटा एक्जाम देविचे एक कोस्चन बहुत वार आ चुके है, तो उने पेपर देविच कहनगे, साधे कोडिक आईसोलेटर पॉजिटिव चार्ज है, आईसोलेटर पॉजिटिव मतलब सिर्फ पॉजिटिव चार्ज है, सब दा एंगल 90 डिगरी है, तीजी गल, पॉजिटिव तो लाइना बारवल हों दियाने, आउट वर्ड्स हों दियाने, चौथी गल, पेपर देविचे पुछा जानता है, कैने जे एक सिंगल चार्ज होवे, ता लाइना के मेरिया हों दियाने, देखो सारिया लाइना बिल अगल आइसोलेटर चार्ज होवे, ता उदो लाइना की हों दियाने, स्ट्रेट हों दियाने, सो क्लियर, हुण एसे डाइग्राम देना रिलेटरिक होमवर्क में थो नू दे रहे है, थोड़ा होमवर्क पता है कि यह होमवर्क करके अज गुरूप दे विच पे जणगे, तुसी मेंनों यह दसने, कि यह चार्ज है थे, पॉजिटिव दी जगाते नेगिटिव हो जी, ता यह एलेक्ट्रिक लाइन ओफ फोर्स नू तुसी कि में ड्रॉव करोंगी, ता यह थोड़ा होमवर्क है, कि यह नेगिटिव चार्ज है, मेंनों नहीं पता लाइना कि में यह थोड़ी टेंशन है, बद थोड़ा कम इन नहीं है भी जे नेगिटिव होंदा, फेर लाइना कि में ट्रॉव होनिया सी, तो यह दो डाइग्राम्स ने एक सिंगल पॉस्टिव दी नेगिटिव दी, उन आज ग्रुप देव चे तुसी अपने कॉपी दे उपर बनाके कमेंट पॉक्स से विच पे खिच के तुसी मेनू पे जोंगे के सर लाओ जी एमेदिया होन गया है लाइना, सो पहली गल क्लियर होन अगली गल, जे चार्चस एक तो जादा होन, उन एक तो जादा कि में आप पादी उपर आउने है, माल लो बेटा किसने मेनू कहता के सर Q1 Q1 is equal to minus Q2 है जी, चलो सर होन ना तुसी electric लाइना बना के दिखाओ, एसे चीज़ में में भी लिख दिन देने, के Q1 plus Q2 equal to 0, देखो एक कोई गल है, Q2 उदर जाकी की हो जुगा minus, तो एक्जाम देपर चे यह होन दा है, कहने जी Q1 plus Q2 equal to 0, जा Q1 is equal to minus Q2 बास तुसी मनलों एक चार जित्ते है और दूसरा चार जित्ते है, दूसरा देखो है ते equal ने, पर एक positive ते दुझा negative है, आ positive, आ negative है, एक को जेने, बस एक positive ते दुझा negative है, ते एक तरह दे डाइपोली बन गया ना, और देखो इस यहां लाइना के में दिया होन गया, एलेक्टरिक लाइना ने positive तो start होने, ते जाके end किते करने, negative, डॉक्टर लाइन है imaginary, positive तो शुरू negative ते खतम, एक लाइन इतों चलू, जदों surface नो leave करू 90, जदों जाके नमे surface चेंटर करू angle उत्थे भी 90, जान दी यह भी positive तो negative है, एक एलेक्टरिक लाइना फोर्स इतों जलू, surface नो leave कीता तावी 90, नमे surface चेंटर होए तावी 90, ता same to same जिन्नियावी electric लाइन ने, दिखो पहली गल सारियां dotted होन गिया, क्योंके imaginary ने, number 2 सारियां positive तो negative जान गिया, number 3, जदों surface नो leave करने गिया, angle उत्थे भी 90, जदों जाके किसे नमे surface चेंटर होन गिया, angle उत् इस डाइगराम नो ते अनल देखो, electric line पॉजिटिव तो शुरू हो रही आने, negative ते खत्म हो रही आने, सारियां लाइन डाटर ने, surface नो leave कर दिने, enter होन दियाने, तावी 90 उपर, जेग ते डाइपुल हो विना, तो दियां electric line of force में दियां होन दियाने, तो उमीद कर दें, अनल ख्लियर होगी, उन्हें थिक कोस्ट ने थोड़ देली, सोच के जवाब देओ, देखो, पहला में थुन क्या सी, electric line पॉजिट कर दो होन दियाने, ता अंसर की सी, सर जेक single isolator charge होवे तां, उन उल्टा पुछ रहा, electric line कर्व कर दो होन दियाने, ता देखो electric line कर्व कर दो होन दियाने, जदों सर charges सी गिंती, एक दो ज़्यादा होजी, more than one charge, then electric line of force के में दियाने, curved form देव चुन दियाने, so, उन clear, ता डाइग्राम नो क्लिक करने, पे क्लिक कर लो, सारे बचे इसी प्रेक्टिस हाज करोंगे, उन बेटा, तुसीं एक homework मैं तो नो दे रहा, ओ homework, इस तो अगली वीडियो दे विच मैं तो अड़ना सारे homework के share भी करूँगा, और homework note करें किया है, तो अड़ा homework किया है कि Q1 is equal to Q2, मतलों दोने हैं कि equal ने, बट ये दोनो positive ने, ये बहुत important homework है, ये दे विच्छों के concept निकल के आओगा neutral point, कि उन दे ने neutral point मैं दी गाल तो फिलहाल तो अड़ा होमवर्क है किया जी Q1 is equal to Q2, और तुसी में नू इत्थे एदिया लाइना नू ड्राव करके दिखोना है, लाइना की में दिया होण गया, ता अभीद करना एक करन तो बाद थोनो थोड़ा आइडिया हो जुगा, कुछ भी नहीं खेड है, करना इस नू समझाऊंगा, देखो direction नू लखे के विया है, कहने जे ऐलेक्टरिक लाइन सट्रेट है, उन दुसो ट्रेट कर दो होंदिया जी single charge होवे, ता हे अपनी direction खुद दिया है, पर कहने जे ऐलेक्टरिक लाइन सट्रेट ती बजाय कर्वड होवे, ता जेडे पॉइंट ते एक टेंजेंट बना दो, मैं रिपीट करदा, जेता देखो एक कोई सिंगल चार्ज होगे, ता लाइना स्ट्रेट हो दिया ने, जे चार्जस एक तो जादा ने, ता लाइना की होगया करव, उन रूल बड़ा सिंपल है, कि जेता लाइना स्ट्रेट ने, ये अ स्ट्रेट होगी, उन जेडी बड़ा सिक्स्थ प्रॉपर्टी है, कुछ-कुछ इदिनार रॉलेटर है, और ये थुन ना, टैंथ क्लास भी याद आओगी, देखो के में, सिक्स्थ प्रॉपर्टी ये है, कैने जेडियां दो, इलेक्ट्रिक लाइन ओफ फोर्स ने, कदे इक दुझ्जे नू कट नहीं कर दिया, इलेक्ट्रिक लाइन ओफ फोर्स कदे भी आपस दे विच्छ कट नहीं कर दिया, उन कट किमीं नहीं कर दिया, अप एक मिटली मन गे चल दिया, गल्त है सर, कट कर दिया ने, चलो ये कट कर दिया ने, फिर की हुंता है, देखो, मान अन नो इक लाइन एत्व है, और दूसरी लाइन एत्व है, वैसे तापकानु पता है कट कर दिया ने, बस्ता आप आपां सोच लोग नहीं, असी गल्ता है कट कर दिया ने, आपां हूण हूण करी हूं हूण करे हो। ये वो पॉइंट है जित्थे दोनों लाइना एक दुझेनों कट कर दियाने तव ता रूल पता है की हुँद है आपा हुणी हुणी गल केई सी जे लाइना कर्व होण ते किसे पॉइंट ते डारेक्शन दिखनी होवे ता रूल की हुँद है टेंजेन्ट बनाओ जी हुण देखो एक टेंजेन्ट इथे बन सकते है पहली लाइन थे एक टेंजेन्ट इथे भी बन सकते है दुझी लाइन थे मतलब ज़दों एलेक्टरिक लाइन ओफ फोर्स कट करने गी है ता एक सिंगल पॉइंट ते किन्ने टेंजेंट होंगे दो टेंजेंट होंगे ना हुण 10th class याद करो 10 प्लस 2 याद करो 9th class याद करो मैं कली कली class याद करो ना 9th class mathematics से विचे गल कई सी एक single point ते दो टेंजेंट नहीं हो सकते 10th class 10th class चे question होंदा सी कहने जिडिया magnetic line of force में एक दुझे नू कट नहीं कर दियां सेम अंसर होते सी का के सर magnetic line of ता नहीं जी कट कर दियां एक single point ते दो टेंजेंट मतलब एक single point ते magnetic field दियां दो डारेक्शन विच इस नौट पॉसिबल सेम बिटा से थी बोल दियां तो एक्जाम दिबचे पुछा जानदा है कि की दो electric line of force एक दुझे नू कट कर सक दिया ने अंसर है नो जे पुछे जावे क्यों नी ता बड़ा सेम्पल अंसर बूलना है कि जे कट कर दियां ने ते एक single point ते दो टेंजेंट विच इस नौट पॉसिबल एक single point ते electric field intensity दियां दो डारेक्शन हुई नी सक दियां इस नौट पॉसिबल ने के लाइन आपसे विच कट करने काफी important conceptual है त्या नल इसनौँ learn कर लिए चंगी तरह उस तो अगे विटा हुण अगलिया प्रॉपर्ट्स से जानतो पहला एक question जड़ा बड़ा important है question पता है की है question सुणे हो की important है आपां पढ़ने electric line चलो कुछ हद तक आपा पढ़ भी लेंगा मोटे मोटे दौरते तकरीबन सारे अंगला कर भी लेंगा और एक question मेरे mind देवता देखो आ रहे है तो अड़े बता नहीं आ रहे है वैसे होना चाहिए जिस साइंस वाड़े हो कि सर असी है topic पढ़ क्यों रहे है या सानुकी फायfire जी electric line of force पढ़े था बेलको सही सानुकी फाया है उगना देखा हो जानुकी फाया है electric line of force फजिक सी कैसी property है जीड़ी सानुकी पथा है की की clear कर दी है cứ से जगात electric field है या नहीं इने clear कर रहे है कैने जिथे कोई electric line of force नी न होंदी, उथे electric field भी नी होंदा जिथे electric field होगा, उथे electric line of force ने होणी होणे मनलो, जिस room अंदर तुसी बैठे हो मैं कहता जिस room चे कोई electric field नी तरह सिद्धा सिद्धा मतलब ही है किस room चे कोई electric line है नी इन केस मैं कहता भी थोड़े रोम चा इलेक्टरिक फिल्ड हैगा ता मतलब उत्हे की हैगी यानि एलेक्टरिक लाइना आई तो पहली गल किते फिल्ड है किते फिल्ड नहीं है यह क्लियर करती है दूजी गल बिठा उन जे फिल्ड है उन यूनिफॉर्म है का नॉन यूनिफॉर्म है मतलब सारे पॉइंटां ते एक को जे है कि कुछ पॉइंटां ते स्ट्रॉंग या कुछ पॉइंटां ते फीक है तीजी गल मानलो यूनिफॉर्म है ता उन स्ट्रॉंग है या फीक है और इनना सारियां गलां दे अंसर, इलेक्ट्रिक लाइना तो ही ओंदेने, और कले-कले अंसर सुनें देखो, इलेक्ट्रिक फिल्ड है या नहीं? इस सिंपल जी गला है, जे इलेक्ट्रिक लाइना प्रेसंट ने ता इलेक्ट्रिक फिल्ड है, इनकेस इलेक्ट्रिक लाइना मतलब किते strong है किते weak है अब यह आपनों पता किमें लगने है चलो पहला में तो नों draw काके समझाओना फिर मतलब भी समझाओना किया देखो uniform field किमें बन देने जदों भी किते uniform field नों show करने पहली गलता पुटा जिनिया lines नों तुसी draw करने याद रख्यो सारिया पैर्लल होनियां चाहिए याने दुझी गाला लाइना दे विचकार दे जिटे distance ने वो सेम होने चाहिए याने अवला distance अवला distance ये वडा नोट करो लाइना पैर्लल दे विच होन equidistant होन ता field किड़ा होंद है uniform ता जित्थे किते थोनू एमेदियां लाइना नजर आगियां understood है केड़ा field है uniform electric field उन नौन उनिफर्म देखो ना था बेटा लाइना पैर्लल दे विच होन ना इकोई डिस्टेंट होन उनने इना लाइना नू ते आनल देखो कितो नेडे ने कितो नू दूर ने टेडियां मेडियां लाइना ने तैटमी ने केड़ा field है यह जी non uniform field ता उन सेंपल गाली याद रख्यो uniform नू कि में शोग करीज़ा है लाइना dotted parallel equidistant distance परभर रखने ने non uniform नू कि में शोग करीज़ा है electric line ना parallel होन गया ना equidistant होन गया ता uniform ते non uniform दा फर्क ये कड़ना होवे तास ही किदी help लेने है electric line of force चलो और मैं एत्थे कि तोनू होंवर्क दे रहे हैं छोटा जा मैंना एक field बनाओन लगया सारे बचे दा screenshot ले ले पहला था फिर तुसी मेंनों गुरुप दे अंदर यां comment box दे विचे comment करके तुसी बटा मेंनों ये दस होंगे कि जेडा field में draw कीता है ये uniform है का non uniform है बस इन नहीं कम है थोड़े ली आ डाइग्राम तो आड़े समने में बना थी electric line of force दी तुसी सनू ते आना देखो एक कमेंट देखो दो मेंट देखो ते मेंनों comment करके दस हो screenshot नाल पाए मेंनों गुरुप दे विचे भी comment box दे विचे भी के सर आ रिडा थोड़ा screenshot है ना जी ये uniform है आवा जाए दी जे नहीं uniform था है ना युनिफॉर्म है तो दे पिचे आ रिजन है ता विद रिजन मेंनों थोड़ा अंसर चाहिए थे ये uniform है या non uniform बट सानू दो गला क्लीर हो गिया किते field है किते नहीं है कितों क्लीर होंद है electric line of force दो जे हैगा uniform है या non uniform है ये वी कितों क्लीर होने electric line of force दो अगली property मन के चलो किसने मेंनों कहता सर फील्ड ता जी uniform है उन uniform है लाइना parallel होन गिया डॉटर होन गिया ओके बट अगन मेंनों डाउट है है वी uniform ता चलो हैगा पता नी ता weak है पता नी strong है अगन मैं देखना है भी क्योंके फील्ड यूनिफोर्म है ता line पैरलल भी होन गिया equidistant भी होन गिया ता fen Dad ले केड़ा फील्ड है यूनिफोर्म जे वीटा मैं इतolphे गल करा field तह थी भी यूनिफोर्म है line हाड डॉटर्ड होन गिया line है parallel दे विच्वी होन गिया और दोनाज देखो लाइना डॉक्टर ने, दोनाज लाइना पैरल ने, दोनाज लाइना इकोई डिस्टेंट रहें, डिस्टेंस भी ब्राबर है, बट एक फर्क देखो, कैने जेता लाइना दूर दूर होण, तब फील्ड होंदे है वीक, जे लाइना नेडे नेडे होण, त उनिफॉर्म है को नौन उनिफॉर्म है ती जी गल जी उनिफॉर्म है ओ वी कह यहां स्ट्रोंग है इस तुलावा एक में तो आनों होंवर्क देता ते कुल मला के और मैंनों पूरी अबीद है कि तुनूं सारी कहाणी साम जागी होड़ी के जदों भी कि ते एलेक्ट्रिक प पैसी होर कर देयां बड़ी वदियाते सिंपल जी प्रॉपर्टी है केने जीडियां एलेक्ट्रिक लाइन ओफ फोर्स ने न ए जदों चल दिया ने एक दुझे उपर एं लेट्रल प्रेशर पहुं दिया ने उना एक बड़ा सोड़ा कंसेप्ट है लेट्रल प्रेशर की थोड़ा फ्रेंड देते तोर रहे हैं उन थोड़े तोरंदा तरीका देखो पैरलल च तोर देऊं थोड़ा फ्रेंड थोनूं तक के मारी जा रहे हैं तुसी अपने फ्रेंड रूं तक के मारी जा रहे हूं मतलब चाल पैरलल च रहे हूं बट एक दुझे ने तक का दे रह पारहे रही है और उप्र को हो जब गया है किय नीवर कंच शैयंट्रफीक वजाता हो गी बिल्कुल हो गी देखो हिरा हमानगे इतने क्थलेक्प्रिक लएन है कि पहले तो झालल फोच के दिस यह आलेक्परिक ने कौन चल दा है ता देको दो ऐलेक्ट्रिक लाइन ने तो ना लाइना ना दे अंतर कोन भूव कर रहे है ता दो ना चल दे ने टेस्ट चार्च लाइन को अपनों पत है के उनोर्ट एनुर पैल करते है लेटरल पैशर था हाम बड़ी सोनी धार्ट्रीक लाइना उदी क्वालिटी है नाल पैर्लल तुर यह जान द Olaf अभाई जने लेट्रीक लाइनों फेर्स एक दूजयो पर की पहुंद एने फर प्र पेपर पॉंद ए प्शा जाना हूँ केने जी लेक्ट्रिक लाइना जरो चल दियाने न इन लेटरल प्रेशर पहुं दियाने ए लेक्ट्रिक लाइना दी केडी प्रॉपर्टी है ता सिंपल जा अंसर है ए रिपल्शन नो शो करता है देखो जित्धे रिपल्शन है लेटरल प्रेशर उत्थे होंदा है एक इस सिद्धा सिद्धा मतलव है किस चीजनों शो किता जा रहे है भी नाप लास्ट लेक्ट्र बाइन दे बेस्ते एक आर्टिकल करांगे ता उस तो बाद फिर अपने थियोरी आल्मूस्ट ओवर हो जानी है जिनिक आप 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 आलानाइन कर रहे है फिर उसे बाद इसस ते सारे बचे टेस्ट त्यार रखे हो इस संडे वन बीदा टेस्ट हुगा सु, थैंक्स